ये समारक नेता जी के साथ साथ इंडियन डेशनल आर्मी के उन जमानों के लिए भी एक स्तरद्रांज लिया हैं जिनोंने आजाजी के लिए अपना सर्वस्वन न्योचावर कर दिया था ये मेरा सववाग्य है कि पिछले वर्ष आज के ही दिन मुझे कोलखता में नेता जी के पैत्रुक आवाद भी जाने का आउसर मिला था जिस प्रकार से वो कोलखता से निकले थे जिस कमरे में बैठकर वो पढ़ते थे उनके घर की सीजियां उनके घर की दिवारें उनके दर्शन करना वो अनुभव सब्दों से परे हैं साथियों मैं 21 अक्तुबर 2018 का वो दिन भी नहीं पूल सकता जब आजाद हिंद सरकार के 75 बर्ष हुए थे लाल किले में हुए विशेश समारों मैं मैंने आजाद हिंद की कैप पहन कर तिरंगा फैराया था वो पल अधुत था वो पल अविस्मरनिय है मुझे खुशी है कि लाल किले में ही आजाद हिंद फोच से जुड़े एक समारक पर भरी काम किया जा रहा है 2019 में 26 जनवरी की परेड में आजाद हिंद फोच के पूर्व सैनिकों को देखकर मन जितना प्रफुलित हुआ वो भी मेरी अनमोर्ड समर्थी है और इससे भी मैं अपना सौभाग्य मानता हूं कि हमारी सरकार को नेताजी से जुड़ी फाइलों को सारवजिनिक करने का आउसर मिला साथ क्यों नेताजी सुभास कुछ ठान लेते थे तो फिर उन्हें कोई ताकत रोक नहीं सकती थी हमें नेताजी सुभास की कें डू विल डू स्पिरिट से प्रेना लेते हुए आगे बढ़ना है वो यह जानते थे तभी ये बात हमेशा कहते थे भारत में राष्टबाद ने ऐसी स्रजनात्वक्ष सक्ति का संचार किया है जो सदियों से लोगों के अंदर सोई पड़ी थी हमें राष्टबाद भी जिन्दा रखना है हमें स्रिजन भी करना है और राष्ट्र चेतना को जागरुद भी रखना है मुझे विश्वास है कि हम मिलकर भारत को नेताजी सुभाद के सपनों का भारत बनाने में सफल होंगे आप सभी को एक बार फिर पराक्रम दिवसकी बहुत-बहुत शुपकाम को ने देता हूं